आरोग्यम कार्यक्रम के सभी श्रोताओं को ध्वनिमित्र पांडुरंग पुराणिक का नमस्कार। हमारे साथ आज हैं वरिष्ठ हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजय कुमार पांडे। डॉक्टर साहब बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार पांडुरंग जी और आकाशवाणी के सभी श्रोताओं को बहुत बहुत नमस्कार।
शुरू करते हैं डॉक्टर साहब, फोन आ रहे हैं।
जी।
हेलो, नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है।
हेलो जी सर प्रणाम।
कौन बोल रहे हैं?
मैं राजा राम कालिका धाम सेवा परिवार varanasi से।
आज हमारे साथ हृदय रोग विशेषज्ञ हैं डॉक्टर अजय कुमार पांडे। आपको कुछ पूछना है?
जी सर पूछना है।
पूछिए।
हाँ बताइए।
जी डॉक्टर साहब प्रणाम।
नमस्कार, बताएं।
सर ये नींद न आना क्या ये हृदय रोग से की व्यवस्था है क्या इसका सिस्टम?
नींद ना आना निश्चित रूप से हृदय रोग से संबंधित बीमारी नहीं हो सकती है, क्योंकि नींद ना आना के बहुत सारे कारण होते हैं। ब्रेन की बीमारियां, मानसिक बीमारियां, तनाव के कारण, ये सारे कारण हो सकते हैं।
रात सोए रहने पे झटका लगता है, नींद खुल जाता है, उसके बाद नींद नहीं लगता, थोड़ा सांस फूलने, सांस हल्का सा भारी चलने लगता है।
हाँ, ऐसे व्यक्तियों को ये ज़रूर जानना ज़रूरी होता है कि क्या उनको खर्राटा आ रहा है या खर्राटे की बीमारी तो नहीं है।
खर्राटा भी आता है सर, कभी कभी खर्राटा भी आ जाता है।
हाँ, तो ऐसे व्यक्तियों को जिनको कि नींद में खर्राटा आता है और खर्राटे से उनकी नींद खुल जाती है, ऐसे व्यक्तियों को हृदय से संबंधित बीमारियां भी आ सकती हैं। इस बीमारी को हम लोग कहते हैं कि स्लीप एपनिया सिंड्रोम। ऐसे मरीजों का वजन मुख्यतः ज़्यादा होता है, उनको ब्लड प्रेशर की बीमारी होने की संभावना ज़्यादा होती है, उनकी गर्दन के, के चारों तरफ चर्बी की मात्रा या वसा की मात्रा ज़्यादा होती है। तो ऐसे व्यक्ति को जिनको, जैसे अगर किसी को आपके घर में या आपके परिवार में इस तरह की समस्या है कि नींद नहीं आती है, नींद आते आते खुल जाती है और खर्राटा आता है, तो निश्चित रूप से उनको हृदय रोग के साथ साथ किसी अपने श्वास रोग विशेषज्ञ या चेस्ट फिजिशियन डॉक्टर को मिलके उनका एक टेस्ट हम लोग कराते हैं, जिनको हम लोग बोलते हैं स्लीप स्टडी या सोने की स्टडी, जिसमें उनके रात में सुसुप्त अवस्था में उनके ऑक्सीजन, उनके सांस की गति, उनकी ईसीजी, सारे चीज़ों का अध्ययन किया जाता है और देखा जाता है कि जो ये जो खर्राटा आ रहा है, क्या यह खतरनाक वैरायटी का खर्राटा है और इसके साथ साथ क्या उनको हार्ट की बीमारियों से संबंधित जैसे ब्लड प्रेशर, शुगर, कोलेस्ट्रॉल, इन सब की कोई समस्या है कि नहीं। अगर है,
सर ब्लड प्रेशर, शुगर ये सब तो नहीं है।
हाँ तो नहीं है तो अच्छी बात है, लेकिन उनका चेकअप करके अगर वो सारी चीज़ें हैं तो उनको भी कंट्रोल करना आवश्यक है।
धन्यवाद।
प्रणाम।
हेलो, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है, नमस्कार।
हेलो,
कौन बोल रहे हैं?
नमस्कार, मैं अंजनी कुमार चौरसिया, मैं बनारस से बोल रहा हूँ, चेतगंज पानदरीबा।
अच्छा, हमारे साथ आज हृदय रोग विशेषज्ञ हैं डॉक्टर अजय कुमार पांडे। आपको कुछ पूछना है?
जी हाँ, पूछना है कि कोलेस्ट्रॉल लेवल बॉडी में लेवल पर चल रहा है तो क्या सावधानियाँ बरतें कि दवा का प्रयोग न करना पड़े?
पूछिए। पूछिए पूछिए।
कोलेस्ट्रॉल लेवल,
हाँ, कोलेस्ट्रॉल लेवल बॉर्डर पर पहुँच चुका है।
चौरसिया जी, क्या अभी तक आपका कभी कोलेस्ट्रॉल से संबंधित दवाइयाँ किसी भी डॉक्टर ने, चिकित्सक ने शुरू की है क्या? नहीं, नहीं शुरू की है।
नहीं।
तो इसका मतलब ये है कि अगर आपका, देखिए ऐसा है कि हृदय रोग से होने वाली बीमारियों के लिए हमारी जो बहुत सारी जो दैनिक जीवन से रिलेटेड चीज़ें हैं वो जो संभावित होती हैं, जैसे कि अगर जिन लोगों का वजन ज़्यादा होता है उनमें कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा होने की बीमारी होती है। तो अगर किसी व्यक्ति का जिसका कोलेस्ट्रॉल बॉर्डर लाइन पे है या बढ़ने की प्रक्रिया में है तो उनको अपने वजन पे नियंत्रण करना होता है, खान पान पे नियंत्रण करना होता है। कई बार हम लोग तैलीय पदार्थ, तली हुई चीज़ें, नॉन वेजिटेरियन चीज़ें, ये सब चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, वसा की मात्रा ज़्यादा खाते हैं, तो इन चीज़ों से भी हमारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की उम्मीद होती है। इन चीज़ों पे हमें अपना नियंत्रण रखना चाहिए तथा हरी सब्जियां और वसा से संबंधित चीज़ों का परहेज करना चाहिए। हरी सब्जियों का ज़्यादा उपयोग करना चाहिए। फाइबर से रिलेटेड चीज़ें, जैसे अगर आप कोई गेहूं का आटा का रोटी खाते हैं तो गेहूं, जौ, चने से मिली हुई आटे की रोटियां खाइए, जिससे कि आपको हाँ, वो ज़्यादा जो फाइबर कंटेंट जिस चीज़ों में ज़्यादा होता है खाने पीने की मात्रा में, वो आपके कोलेस्ट्रॉल को कम रखता है।
अच्छा, मिक्स मिक्स करके खाएँ।
जितनी आपको कैलोरी की आवश्यकता है, कई बार हम लोग की जो 25-30 साल के ऊपर के लोग होते हैं उनको नियमित रूप से 14 से 1800 कैलोरी या मैक्सिमम 2000 कैलोरी से ज़्यादा की ज़रूरत नहीं होती है। अगर वो नियमित रूप से कोई व्यायाम बहुत ज़्यादा नहीं कर रहे हैं तो, तो उनको अपने कैलोरी में नियंत्रण करना होता है, खाने पीने की मात्रा में नियंत्रण करना होता है। अगर आपको भूख लगती है तो आप सलाद हैं, फ्रूट्स हैं, इन सब चीज़ों से अपना पेट भर सकते हैं। लेकिन अगर आप खाने में अगर अपना कैलोरीज की मात्रा बढ़ाएंगे तो वो अंततः आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल के रूप में इकट्ठा होगा। दूसरा ये है कि अगर आप पान, तंबाकू और सिगरेट, इन सारी चीज़ों, तंबाकू से संबंधित किसी भी पदार्थ का सेवन करते हैं तो उसको नियंत्रण करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि जिन लोगों का कोलेस्ट्रॉल बॉर्डर लाइन होता है या कोलेस्ट्रॉल अधिक होता है, अगर वो लोग तंबाकू के किसी भी पदार्थ का उपयोग करते हैं तो ऐसे लोगों में हार्ट की बीमारी आने की संभावना ज़्यादा होती है। जिन लोगों को अपने परिवार में माता पिता, भाई बहनों में किसी को हार्ट की बीमारी है, शुगर, ब्लड प्रेशर की बीमारी है और उनका कोलेस्ट्रॉल अगर बॉर्डर लाइन की तरफ रहता है तो उनको अत्यंत ध्यानपूर्वक अपने खाने पीने और दैनिक दिनचर्या पे ध्यान रखना चाहिए। नियमित रूप से व्यायाम, योगा, प्राणायाम, इन सारी चीज़ों को अपने जीवन में शामिल करना चाहिए। खान पीन पे परहेज रखना चाहिए और नियमित रूप से अपना टेस्ट करते रहें और अपने एक, एक चिकित्सक से मिलते रहें। वो निर्णय करेंगे कि कब आपका कोलेस्ट्रॉल आपके जो जीवन शैली है उससे अगर नहीं कंट्रोल हो पा रहा है तो उसके लिए दवाइयों को देना आवश्यक है। और दवाइयाँ, कई लोगों के मन में ये भ्रांति होती है कि कोलेस्ट्रॉल की दवाइयाँ खाने से शुगर की बीमारी आ जाती है या वो लंबे समय खाने से वो किडनी को नुकसान करती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। कोलेस्ट्रॉल की दवाइयाँ जो हैं उनको आज के समय में हम लोग वंडर ड्रग्स कहते हैं, क्योंकि वो न सिर्फ आपको हार्ट अटैक से बचाती हैं, ब्रेन के अटैक से बचाती हैं। इवन लोगों में जो ओल्ड एज में भूलने वाली जो प्रक्रिया होती है, जिसको हम लोग डिमेंशिया कहते हैं, उसमें भी वो फ़ायदा करती हैं। तो कोलेस्ट्रॉल की दवाइयाँ अगर डॉक्टर्स के सहयोग से, डॉक्टर के देख रेख में खाई जाएँ तो वो लंबे समय में कोई भी नुकसान करती नहीं है, वो फ़ायदे में ही रहती हैं।
तो अखरोट सर क्या फ़ायदेमंद रहता है इसमें खाना?
हाँ, अखरोट या जैसे ड्राई फ्रूट्स में जैसे अखरोट है, बादाम है, है ना, अलसी के अलसी के बीज हैं, ये सारी चीज़ें आप में एक गुड कोलेस्ट्रॉल जो होता है, जिसको हम लोग के कोलेस्ट्रॉल को दो तीन तरीके के होते हैं, अच्छे कोलेस्ट्रॉल और बुरे कोलेस्ट्रॉल। तो जो अच्छे कोलेस्ट्रॉल उसको हम लोग एच डी एल कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। एक्सरसाइज करने से, व्यायाम करने से, योगा प्राणायाम करने से, खुश रहने से, मन को अगर दुखी न रखें, खुश रहें अपने चीज़ों से, और ये जो ड्राई फ्रूट्स में जो अखरोट है, बादाम है और अलसी के बीज हैं, ये सारी चीज़ों से आपका गुड कोलेस्ट्रॉल जो होता है वो बढ़ता है, जो कि आपके लिए अच्छा माना जाता है।
जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।
हेलो हेलो, हाँ नमस्कार, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है आपका।
हेलो हेलो।
कौन बोल रहे हैं?
हाँ सर ये मऊ मऊ नाथ भंजन से हम बोल रहे थे प्रेम नारायण गुप्ता जो है।
हाँ अच्छा, हमारे साथ आज हार्ट स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर अजय कुमार पांडे। आपका कुछ पूछना है?
जी हाँ जी कुछ प्रश्न पूछते हैं तो हम
पूछिए पूछ पूछिए पूछिए।
हाँ बताइए गुप्ता जी, नमस्कार।
हाँ डॉक्टर साहब नमस्कार।
जी।
बड़ी खुशी हुई डॉक्टर साहब कि कम से कम टेलीफोन पे ही आपसे बातचीत हो जा रही है।
जी। जी।
तो डॉक्टर साहब मैं ये जानना चाह रहा था कि हृदय रोग के क्या मुख्य कारण होते हैं और इसके निवारण के उपाय क्या हैं? क्यों होता है ये हृदय रोग?
ये आपने बड़ा ही उपयुक्त प्रश्न पूछा है गुप्ता जी। मैं ये बताना चाहता हूँ कि देखिए, हृदय रोग तो ऐसे कई प्रकार के होते हैं जो बच्चों से लेके वृद्ध लोगों तक उनके जीवन में फैले रहते हैं।
जी।
लेकिन जब हम लोग आज के समय में हृदय रोगों की बात करते हैं तो ज़्यादातर हमारी बातचीत जो है, जो प्रौढ़ वर्ग या जो यंग एडल्ट्स लोगों के बीच में जो हार्ट की बीमारी है, जिसको कि हम लोग हृदय रोगों की नसों में, हृदय की नसों में होने वाली रुकावट की बीमारी या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ कहते हैं, इसके बारे में हम लोग ज़्यादा ध्यान करते हैं, क्योंकि ये बीमारी आदमी को उसकी यंग एज में, प्रौढ़ अवस्था में जो है वो, वो नुकसान पहुंचाती है और अचानक निकल के आती है। अचानक किसी को हार्ट अटैक या हार्ट की जो है छाती में दर्द या एंजाइना का पेन, ये सब होता है। तो इस बीमारी के लिए मैं मुख्यतः आपको पहले आपके सवाल के बारे में बताता हूँ कि जो ये कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ है, जिसको सामान्य भाषा में हम लोग हृदय रोग की बीमारियाँ कहते हैं, उसके कुछ ऐसे कारण हैं जो कि आनुवंशिक हो सकते हैं, जो कि आप हटा नहीं सकते हैं। इसको हम लोग बोलते हैं नॉन मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर। वो हमारे रिस्क फैक्टर होते हैं हम लोगों के बीच। जैसे अगर आपके परिवार में आपके माता पिता, भाई बहनों किसी को हार्ट की बीमारी है, ब्लड प्रेशर और शुगर की बीमारी है, तो उन व्यक्तियों को हार्ट की बीमारी होने की संभावना ज़्यादा होती है, उसको हम बदल नहीं सकते। तो ऐसे लोगों को जिनके घर में माता पिता, भाई बहनों को हार्ट की बीमारी है, उनको अपना यंग एज से ही अपने खान पान पे नियंत्रण रखना चाहिए, व्यायाम और जीवन शैली को नियंत्रित रखना चाहिए, अपने कोलेस्ट्रॉल, शुगर, बीपी को चेक रखना चाहिए, तंबाकू का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो एक मुख्य कारण हो गया आनुवांशिक कारण। ये देखा गया कि पुरुषों में हार्ट की बीमारी, खास करके कोरोनरी आर्टरी डिजीज या जो हृदय की नसों में रुकावट वाली बीमारी है, ये महिलाओं से ज़्यादा होती है। तो इसके लिए पुरुष वर्ग के लोगों को, महिलाओं में ये बीमारी जब उनकी रजोनिवृत्ति चली जाती है या उनका मेनोपॉज आ जाता है, महीना जाने के बाद उनमें ये बीमारी ज़्यादा बढ़ती है। तो पुरुषों में ये बीमारी ज़्यादा होने की संभावना होती है यंग एज में, 30 से 50 साल के बीच में। तो पुरुषों को ज़्यादा संयमित रहना चाहिए, अपनी ज़्यादा देखभाल करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास जो है ये किसी को हृदय की बीमारियां या कोरोनरी हार्ट डिजीज़ उनको ज़्यादा होने की संभावना होती है, जिनमें कि ब्लड प्रेशर की बीमारी ज़्यादा हो, उनको हाई ब्लड प्रेशर रहता हो, जिनका शुगर की बीमारी हो या जिनमें शुगर की अवस्था ज़्यादा रहती हो, जिनका कोलेस्ट्रॉल हाई हो या जो लोग तंबाकू का सेवन करते हैं। ये देखा गया कि जो लोग बहुत तनाव में रहते हैं या स्ट्रेस पर्सनालिटीज़ हैं या टाइप ए पर्सनालिटी, हर चीज़ को परफेक्शन में करना चाहते हैं, बिल्कुल ज़िंदगी में सारी चीज़ें एक जैसी नहीं हो पाती हैं, तो वैसे उसमें अपनी चीज़ों के साथ वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, उनको हम लोग टाइप ए पर्सनैलिटी भी कहते हैं। उन लोगों में ये बीमारी देखने को ज़्यादा मिलती है। और तंबाकू का सेवन करना हमारे देश में सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि जैसा कि भारत देश में ये देखा गया सर्वे के दौरान कि 18 वर्ष के ऊपर अप्रॉक्सीमेटली 40 से 50% लोग तंबाकू का सेवन किसी न किसी फॉर्म में करते हैं। तो अगर तंबाकू का सेवन जो लोग करते हैं और उनके कोलेस्ट्रॉल, शुगर या बीपी की बीमारी साथ में है, तो इनको हार्ट अटैक या हार्ट की बीमारी होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। तो यही मुख्य कारण है जिनको कि आपको कुछ तो ऐसे हैं जिनको कि आप बदल नहीं सकते हैं, आपकी उम्र बदल नहीं सकते हैं, आपके आनुवंशिक लक्षण बदल नहीं सकते हैं, आपका सेक्स बदल नहीं सकते हैं। यूजुअली ये बीमारी प्रौढ़ावस्था में ज़्यादा देखने को मिलती है, ओल्ड एज में भी मिलती है, बट हमारे देश में ज़्यादा ये यंगर एज के लोगों को अफेक्ट कर रही है, 30 से 50 साल के लोगों को। उसके पीछे मुख्य कारण है हम लोग की जीवन शैली, क्योंकि हम ज़्यादा स्ट्रेस जीवन में गुजार रहे हैं, हर चीज़ तरफ हम लोगों के साथ जो है वो समस्याएं जो जो चल रही हैं उनको हम लोग मैनेज नहीं कर पाते हैं। और साथ ही साथ ये जो लाइफ स्टाइल डिजीजेज हैं, blood pressure, diabetes, high cholesterol, ये हमें और ज़्यादा हार्ट की बीमारियों की तरफ ले जा रही है।
बहुत धन्यवाद। हेलो, आरोग्यम कार्यक्रम में स्वागत है।
हेलो,
नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
नमस्कार, असगर अली बोल रहा हूँ शिवपुर से।
असगर अली जी हमारे साथ हार्ट स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर अजय कुमार पांडे। क्या प्रश्न है आपका, पूछिए।
डॉक्टर साहब प्रणाम।
प्रणाम असगर अली जी, कैसे हैं आप?
अच्छे हैं आपके अच्छे सब है।
बताइए आपका क्या प्रश्न है?
जो पल्स होता है और हार्ट बीट होता है, क्या दोनों का काउंटिंग एक ही होगा?
बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। सामान्य भाषा में हम लोग कहें तो हार्ट बीट और पल्स दोनों एक होना चाहिए, लेकिन कई ऐसी स्थितियां होती हैं जिनमें कि हमारी हृदय की गति ज़्यादा तेज़ हो सकती है, लेकिन पल्स की गति उतनी तेज़ नहीं होती। तो ऐसे मरीजों में क्या होता है कि हृदय ज़्यादा गति से धड़क रहा होता है, मान लीजिए हृदय 120 130 गति से धड़क रहा होता है, लेकिन उतना जो जो उसकी धड़कन है वो आपके नब्ज़ में वो पकड़ी नहीं जा सकती। नब्ज़ जो कई बार होता है कि अगर हार्ट की जो है वो पंपिंग कम होती है तो वहाँ से ब्लड नब्ज़ तक नहीं पहुँच पाता है। तो हार्ट रेट और पल्स रेट हमेशा एक जैसा नहीं हो सकता है। सामान्य अवस्था में अगर किसी को कोई हृदय से संबंधित बीमारी नहीं है और उसका हृदय स्वस्थ है तो पल्स रेट और हार्ट रेट दोनों एक जैसा होता है, लेकिन बहुत सारी स्थितियों में पल्स रेट हार्ट रेट से कम हो सकता है, बहुत सारी परिस्थितियों में।
तो कौन कौन सी है डॉक्टर साहब?
वो ऐसी कुछ मेडिकल कंडीशन है जिसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिकल कंडीशन है जिसका मैं नाम आपको बता रहा हूँ, उसको हम लोग कहते हैं एट्रियल फिब्रिलेशन। उसमें हृदय की गति जो है वो बहुत तीव्र गति से चलती है, उसकी गति 100 से 200 के बीच में भी हो सकती है, लेकिन वो सारी जो हृदय गति उतनी गति से चल रही होती है तो सारी की सारी जो है वो जो वहाँ पे हृदय में होने वाले स्पंदन है वो आपके नब्ज तक नहीं पहुँच पाते हैं और पता चलता है कि वहाँ पे हृदय की गति 140, 60, 160, 170 चल रही है, लेकिन नब्ज 100, 120 चल रहा है। तो इसको बीच की जो अवस्था होती है उसको हम लोग बोलते हैं पल्स डेफिसिट। ये मेडिकल इश्यूज है तो वो मैं आपको बहुत सारे नहीं समझा सकता हूँ, बट लेकिन इसको हम लोग पल्स डेफिसिट कहते हैं।
जी।
और ऐसी कंडीशन अगर आपको लग रही है कि हार्ट बीट अलग गति से चल रही है और पल्स अलग गति से चल रही है, तो निश्चित रूप से आप अपने हृदय रोग विशेषज्ञ से मिलिए, अपना ईसीजी कराइए और हार्ट के और बाकी जाँच करा के उसका निदान करना आवश्यक है।
डॉक्टर साहब ये जो टू हंड्रेड तक पल्स जाएगा तो क्या आदमी ज़िंदा रहेगा?
ऐसा है कि आदमी ज़िंदा रह सकता है। नॉर्मली भी किसी भी व्यक्ति की जो मैक्सिमम पल्स रेट है वो उसकी एज से डिफाइन होती है। जैसे अगर मैं अगर अगर मेरी उम्र मान लीजिए पचास साल है तो मेरी मैक्सिमम प्रेडिक्टेड जो है पल्स रेट है वो 220 माइनस पचास एक सौ सत्तर तक जा सकती है। अगर मैं एक्सरसाइज करने लगूँ, अगर मैं कोई ऐसा कार्य करने लगूँ, इमोशनली एक्साइटेड हो जाऊँ, तो मेरी मैक्सिमम एक्सरसाइज पे मेरी हार्ट रेट जो कि मेरे रेंज के लिए, मेरे एज के लिए सफिशियंट है, तो वो 170 तक जा सकती है। लेकिन ये नॉर्मल अवस्था में नहीं, बैठी हुई या लेटी हुई अवस्था में नहीं, मैं जब कोई एक्सरसाइज या कोई इमोशनल एक्साइटमेंट की अवस्था में होगी। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बैठी हुई अवस्था में, लेटी हुई अवस्था में अचानक हृदय गति 200 पहुंच रही है तो इसका मतलब है कोई ये हृदय के धड़कन से संबंधित बीमारी है, इसका निदान आवश्यक करना है।
जी।
200 की हृदय गति पे आदमी जिंदा रह सकता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन ये निर्भर करता है कि वो व्यक्ति की बीमारी का कारण क्या है।
अच्छा।
कई बार लोगों को ऐसा होता है कि जब हृदय गति बहुत तेज हो जाती है तो उतना ब्लड पंप नहीं कर पाता हृदय और उनका जो है आंख के सामने अंधेरा आना लगता है।
जी। जी।
अगर मरीज खड़ा हो या बैठा हो तो चक्कर आके गिर सकता है। तो अगर ऐसी अवस्था में किसी की हृदय गति 200 चल रही है तो उनको इमीडिएटली उनको लिटा के रखना चाहिए, उनको खड़ा करके या बैठा के नहीं रखना चाहिए।
जी।
और निश्चित रूप से तुरंत ही उनका एक ईसीजी चेकअप करा के आसपास कोई भी जो डॉक्टर जहाँ पे कि कोई आईसीयू की व्यवस्था हो जिनका वहाँ हृदय गति को मॉनिटरिंग कर सकें और हृदय गति को कंट्रोल कर सकें, वहाँ लेके अवश्य पहुँचना चाहिए।
डॉक्टर साहब दूसरी चीज़ है, लेटे हुए अवस्था में ये हृदय गति सेवेंटी फाइव सेवन के ऊपर वाले एज क्या है?
देखिए, नॉर्मल नॉर्मल अवस्था में किसी भी अडल्ट व्यक्ति की 18 साल से लेके ऊपर की किसी भी एज तक नॉर्मल अवस्था में हम लोगों की हृदय गति का नॉर्मल रेंज होता है 50 से 100। अगर जो लोग बहुत एक्सरसाइज करते हैं, बहुत एक्सरसाइज करते हैं और कोई दवाइयाँ अगर नहीं खा रहे हैं, एथलीट हैं, खिलाड़ी हैं, तो उनकी हृदय गति 50 से कम भी जा सकती है। लेकिन अगर अगर आपकी हृदय गति 50 से 100 के बीच में नहीं है, अगर आप में कोई इमोशनल एक्साइटमेंट हुआ है, कोई स्ट्रेस है, कोई एक्सरसाइज करके तुरंत आए तो आपकी हृदय गति 100 के ऊपर हो सकती है। लेकिन आप लेटी हुई अवस्था में हैं, शांत अवस्था में, कोई एक्साइटमेंट नहीं है, कोई एक्सरसाइज नहीं किया हुआ है, तो 50 से 100 के बीच की जो हृदय गति है इसको हम लोग नॉर्मल हृदय गति मानते हैं।
मेरा हृदय गति जो है नॉर्मली फिफ्टी टू सिक्सटी तक रहता है, सिक्सटी टू
बहुत अच्छा है वो, बहुत अच्छा है, आपका हृदय गति बहुत नॉर्मल, बहुत नॉर्मल चल रहा है।
में कोई दिल का दवा कुछ नहीं लेता है प्रेशर का या दिल।
बहुत अच्छी बात है।
और मेरा वाइफ है डॉक्टर साहब उनको जो है तो हार्ट का प्रॉब्लम है उनका पहले ये hundred twenty hundred fifty hundred ninety तक मैंने काउंट किया है।
Pulse rate.
Monitor wrist monitor है मेरे पास तो उससे हंड्रेड नाइन्टी तक उनका गया पल्स रेट।
अच्छा।
और वो दवा लेती है हार्ट का तो डे खाती है लेकिन अभी उनका जहाँ यूनानी हो रहा है तो उससे उनका थोड़ा रिड्यूस हुआ है।
हाँ हाँ। मैं आपको एक सलाह ये दूँगा कि आप जिस भी पैथी की दवा करें, देखिए सभी पैथियाँ जो हैं वो अपने हिसाब से एक उनका एक अलग दृष्टिकोण होता है, चाहे वो यूनानी हो, चाहे आयुर्वेदिक हो, चाहे वो एलोपैथिक हो, चाहे होम्योपैथिक हो।
जी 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 जी।
आप जिस भी पैथी को फॉलो करते हैं उसको आप अपने हिसाब से बिल्कुल फॉलो करिए। दो पैथी की दवाइयाँ मिक्स करके नहीं खानी चाहिए, ये आपके लिए नुकसानदायक हो सकती है।
जी नुकसान ज़रूर होगा ज़रूर होगा।
जो जो सबसे अच्छी बात यह है कि किसी भी पैथी के साथ आप नेचुरल चीज़ें कर सकते हैं। तो नेचुरल जो है, नेचुरोपैथी जो हम लोग कहते हैं जिसको, नेचुरोपैथी आप किसी भी पैथी के साथ जोड़ सकते हैं। लेकिन बाकी जो दवा है, दवा जो है, दवा एक पैथी की दूसरी पैथी के साथ नहीं जुड़ना चाहिए।
हाँ पैथी है डॉक्टर वैसे ही है।
और अगर आपको यूनानी पैथी के साथ आपके जो परिवार के सदस्य हैं उनको अगर पूरा आराम है तो उनको वो दवाइयाँ चलने दीजिए। और अगर कोई समस्या है तो आप हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर से मिल सकते हैं।
नेचुरल पैथी क्या है प्लीज़?
नेचुरल पैथी ये है कि जिसको मैं पहले भी पांडुरंग जी से साथ कह चुका हूँ कि आचार, विचार, आहार और व्यवहार, ये चार चीज़ें हैं जो कि हर व्यक्ति को उसके धर्म में, उसके गुरुओं ने, उसके संस्कारों ने, उनके माता पिता उसको सिखाते हैं कि देखिए आपका बचपन से लेके के जीवन भर कैसा आचार होना चाहिए, आप दूसरों के साथ कैसा व्यवहार करें, है ना, आचार के साथ विचार कैसे होने चाहिए।
जी जी जी।
अगर विचार आपके दूषित हैं तो निश्चित रूप से जो है ना आपके ऊपर मन में तनाव बढ़ेगा, मन में तनाव बढ़ेगा तो वो आपके हृदय को, आपके शरीर को वो वो प्रभावित करेगा ही करेगा।
हाँ।
और आहार में आप क्या खा रहे हैं, कई बार कई तरह के आहार होते हैं, हम लोग उसको जो है अपने भाषा में कहते हैं कि कुछ ऐसे आहार होते हैं जो शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं, कुछ ऐसे आहार होते हैं जो शरीर के लिए अच्छे होते हैं, तामसिक प्रवृत्ति के होते हैं और कुछ जो है वो शांति की प्रवृत्ति वाले होते हैं। तो ऐसे आहार का सेवन भी करना चाहिए। जैसे अगर कई दिनों तक जो रखे हुए आहार हैं उसको हम लोग मना करते हैं एक साइंटिफिक दृष्टिकोण से भी कि अगर आप दो दो दिन तीन तीन दिन खाना रख के उसको फ्रिज में उसके बाद उसको गर्म करके खाते हैं तो जो उसके तत्व हैं वो नष्ट हो जाते हैं।
जी।
तो ये जो आहार भी आप लेते हैं, आहार भी जैसे शुद्ध, स्वच्छ, सात्विक और उसको उसको जो जब उसको पकाया जाता है तो उसके साथ जो पकाने के साथ जो भावनाएँ जुड़ी हैं, जो उसके साथ जो आदर जुड़ा हुआ है, वो भी बहुत आवश्यक होता है आपके आपके जीवन में।
जी।
तो आचार, विचार, आहार और व्यवहार, और क्या व्यवहार करते हैं आप, आप अपने अपने परिवार के लोगों के साथ, अपने भाई बहनों के साथ, अपने मित्रों के साथ, अगर आपका व्यवहार अव्यवस्थित है तो वो क्या है ना कि वो अंततः आपके मन को, शरीर को, और मन और शरीर देखिए अगर आप जब हम लोग साइंस में भी अब पढ़ते हैं तो अब ये जानते हैं कि मन और शरीर, माइंड एंड बॉडी, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं।
जी। जी।
तो अगर आपका जैसा मन वैसा तन, कई बार हम लोग ये बात कहते हैं कि अगर आपका मन स्वच्छ नहीं रहेगा, मन दूषित रहेगा, तो शारीरिक बीमारियाँ आपको आएंगी ही आएंगी।
जी। Yes sir हाँ
तो इसी सिद्धांत को हम लोग फॉलो करने के लिए अभी सब लोग, हम खुद भी उस चीज़ों को अपने जीवन में डालने का प्रयास करते हैं।
सही बात।
तो ये कठिन कार्य है, लेकिन इस पर प्रयास हर दिन करते रहना ही एक प्रक्रिया है।
डॉक्टर एक चीज लास्ट पूछना है, फ्रेश फ्रूट जो है फ्रिज में रख के उसको तो यूज कर सकते हैं ना?
हाँ, लेकिन मतलब उनको लंबे समय के लिए मत रखिए। जैसे आपने आज कोई फ्रूट लिया तो आप कोशिश करें कि आज या कल में उसको कंज्यूम करें। पाँच पाँच दिन, चार चार दिन फ्रूट रख के खाने से जो उसके तत्व हैं वो नष्ट होने लगते हैं।
अच्छा अच्छा। जी जी।
जो अगर सबसे बेहतर है कि आपने आज लिया आज खाया, कल लिया कल खाया।
फ्रिज में भी तत्व खराब हो जाएगा।
नहीं, तत्व खराब तो बिल्कुल नहीं होते क्योंकि उनको आप डीप चिल्ड करके रखते हैं दोस्तों, इसीलिए तो फ्रिज आपको बेटर करता है।
जी
तत्व बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं, लेकिन ये है कि उनको अगर आप अगर तुरंत का तुरंत अगर जो फ्रेश खरीदे और खाए हो जाते हैं वो उसके फ़ायदे ज़्यादा होते हैं कंपेयर टू कि जिनको आप रख के इनको प्रोसेस करके जितने ये सब जितने जितने आर्टिफिशियल चीज़ें करते हैं।
जी।
आप भी देख रहे होंगे कि आजकल बहुत सारे लोग सेवों को रंग के उसको प्लास्टिक कर देते हैं, चमकदार हो जाता है ना, देखने में बड़ा अच्छा लगता है।
जी। यस
तो लेकिन ये सारी चीज़ें जो ये केमिकल्स हैं वो अंततः आपके शरीर में जाती हैं जो कि आपको नुकसान करती हैं। आजकल आप देख रहे हैं कि हृदय रोग की बीमारी के साथ साथ कैंसर की बीमारी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। उसके पीछे क्या कारण है?
जी।
उसके पीछे यही कारण है कि हम लोग बहुत सारे इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, केमिकल जो अपने जो खाने पीने में उपयोग कर रहे हैं वो अंततः कहीं ना कहीं हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा ही रहे हैं।
ठीक है, बहुत
ओके डॉक्टर साहब, बहुत बहुत सादर धन्यवाद, सादर धन्यवाद, सादर धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
धन्यवाद। डॉक्टर अजय पांडे जी, आजकल देखा जा रहा है कि जो युवा पीढ़ी है उसमें हार्ट अटैक की संभावना बहुत दिखाई पड़ती है या केसेस बहुत आ रहे हैं, तो ऐसे लोगों को हार्ट अटैक से बचने की दृष्टि से आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
जी। जी। पांडुरंग जी, आपके इस प्रश्न से मैं बहुत ही संगत हूँ कि जो है हमारे जो हार्ट डिजीज़ या कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ की बीमारी जो विदेशों में या या डेवलप्ड कंट्रीज़ में हम लोग देखते हैं कि ये ओल्ड एज के लोगों में 50-60 इयर्स के ऊपर के लोगों में देखा जाता है।
जी।
हमारे देश में या डेवलपिंग कंट्रीज़ में या कहिए कि south eastern country, south east Asia में बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान, भारत और नेपाल, इन सारे जगहों पे हमारे यहाँ बीमारी अर्ली एज में 30 से 50 साल के बीच में देखी जा रही है। इसको हम लोग कहते हैं young onset coronary artery disease. इसका मुख्य कारण बेसिकली ये है कि एक तो हम लोगों की जेनेटिक जो है, जो हमारी जेनेटिक रूपरेखा है, जो आनुवांशिक रूपरेखा है, वो ज़्यादा प्रोन्ड है हार्ट की बीमारियों के लिए, खास करके इस तरह के कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ के लिए।
जी।
हमारे देश में पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा डायबिटीज़ के मरीज होने वाले हैं। हम लोग जो है डायबिटिक कैपिटल की तरह ग्रो अप कर रहे हैं क्योंकि हमारे देश में डायबिटीज़ बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। तो डायबिटीज़ हार्ट डिजीज़ की बहुत बड़ी एक महत्वपूर्ण कारक है। तो डायबिटीज़ बहुत सारे लोगों में, हम लोगों में डायबिटीज़ जिनमें नहीं है वो प्री डायबिटिक है, या हम लोग उनको बोलते हैं कि उनको पेट के अराउंड उनकी चर्बी इकट्ठा हो जाती है, जिसको मेटाबॉलिक सिंड्रोम का नाम दिया जाता है।
जी।
तो हमारे यंग एज के बहुत सारे लोगों में आप देखेंगे कि उनको मेटाबॉलिक सिंड्रोम की जैसे बीमारियां हैं। वो एक तरह की कहिए कि वो बीमारी तो नहीं है बट बीमारी के के पहले की अवस्था है कि जिनमें पेट के चारों तरफ उनमें वसा इकट्ठा होने लगती है, उनका शुगर बढ़ने लगता है, उनका कोलेस्ट्रॉल एबनॉर्मल होता है। उसमें कोलेस्ट्रॉल एक तरह का ट्राइग्लिसराइड नाम का कोलेस्ट्रॉल होता है जो कि हाई पाया जाता है। लोगों में व्यायाम का अभाव होता जा रहा है, हम लोग मैकेनिकल ज़्यादा होते जा रहे हैं, साइकिल छोड़ के स्कूटर, स्कूटर छोड़ के कार, और उसके साथ हमारे साथ ही साथ हमारे वातावरण में इतना प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, चाहे वो ध्वनि प्रदूषण ले लीजिए, चाहे वो धुएं का और वायु प्रदूषण ले लीजिए, चाहे वो जो आप जिस कार्य क्षेत्र में काम करते हैं वहाँ का तनाव का तनाव भी एक तरह का प्रदूषण ही है आपके मन के लिए।
जी। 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 जी।
तो ये सारे जो है जो साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, प्रदूषण है, तंबाकू का सेवन है, क्योंकि हम ये लोग ये देख रहे हैं कि जो हमारे यंग एज के बच्चे हैं, यंग एज के लोग हैं, वो तंबाकू का सेवन किसी न किसी फॉर्म में बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और उसके ऊपर किसी भी चीज़ को बहुत जल्दी पाने की उनमें इच्छा है।
जी।
तो ये जो तनाव है वो सारे और ये डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल की एबनॉर्मेलिटी, मेटाबॉलिक सिंड्रोम, साथ ही ये तंबाकू का सेवन, तनाव, इन सब सारी चीज़ों को और बढ़ा दे रहा है।
जी।
और ये देखा गया है कि ऐसे जो यंग लोग होते हैं उनमें हार्ट अटैक हार्ट अटैक ये जो है हार्ट के अंदर कोलेस्ट्रॉल में जो डिपॉजिट होते हैं वो बहुत अर्ली एज से शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये हार्ट अटैक तब होता है जब वो कोलेस्ट्रॉल की परत फट जाती है और उसके ऊपर जो है क्लॉट जमा होने लगता है, तो नस बंद होने लगती है और हार्ट में बहुत तेज छाती में दर्द होता है व्यक्ति को।
जी।
तो ये लोगों में भ्रम है कि जो है जब हार्ट की नसें पूरी तरह बंद हो जाएंगी तब ऐसा हार्ट अटैक होगा, ऐसा नहीं है।
हम्म।
ये देखा गया है कि जो यंग एज के लोग हैं उनमें तीस, चालीस, पचास परसेंट के कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन भी बहुत सारे कारणों से, चाहे वो हाई कोलेस्ट्रॉल हो, चाहे वो हाई शुगर हो, चाहे स्ट्रेस हो, तनाव हो, वो फट जाता है, उसके ऊपर क्लॉट जमने लगता है और हार्ट अटैक होने लगता है।
जी।
तो इन सारी जो हम लोगों को जीवन शैली से संबंधित चीज़ें हैं और जो महत्वपूर्ण बीमारियां हमारे देश में जो फैल रही हैं, जैसे डायबिटीज़ है, हाई कोलेस्ट्रॉल है, टोबैको को बचाव करना है, एक्सरसाइज करना है, लाइफस्टाइल मॉडिफाई करना है और काम और जो है रिलैक्सेशन दोनों के बीच में एक संयम की अवस्था रखनी है, इसकी संतुलन संतुलन बनाने की की आवश्यकता है, क्योंकि वो सबसे ज़रूरी है हमारे यंगस्टर्स लोगों के लिए, जिससे कि वो बहुत तेज़ी से इस अंधी दौड़ में आगे ना दौड़े और जीवन में संतुलन बना के चलें, और अगर कोई रिस्क फैक्टर है तो उसका पूर्ण रूप से निदान करके उसको कंट्रोल में रखें अपने डॉक्टर की सहायता से।
जी। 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 संतुलन बनाने की ज़रूरत है। जी। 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 जी, जी, जी। बहुत अच्छी बात है डॉक्टर साहब आपने कही है, खान-पान की दृष्टि से क्या खास चीज़ों से हमें बचना चाहिए और किन चीज़ों को शामिल करना चाहिए?
खान खान पान के बारे में मैं यही कहना चाहूँगा कि देखिए, ये आवश्यक होता है कि आप जो है उन सब चीज़ों का ज़्यादा परहेज करें जो कि तैलीय पदार्थ हैं, वसा से युक्त पदार्थ हैं, जो बहुत हाई कार्बोहाइड्रेट युक्त हैं।
जी।
जैसे आजकल देखा जाता है कि बच्चे खाने का टाइम हुआ, खाना नहीं खा पाए तो उन्होंने बर्गर खा लिया, पिज़्ज़ा खा लिया, तो ये सारे चीज़ों में कैलोरी कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, उसमें केमिकल्स भी बहुत सारे पड़ रहे होते हैं, उनमें कोलेस्ट्रॉल भी ज़्यादा होता है।
जी। जी।
तो एक पिज़्ज़ा आपको आठ सौ हज़ार कैलोरी दे देता है, जबकि उससे आपका पेट नहीं भरता।
जी।
तो आपको जो अपने घर से संबंधित जो सामान्य खाने हैं, रोटी है, दाल है, सब्जी है, हरी सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, जो सामान्य खाने हैं और सात्विक खाने हैं, और आजकल लोग वेजिटेरियन ज़्यादा हो रहे हैं क्योंकि वेजिटेरियन लोगों में देखा गया है कि उनमें हार्ट की बीमारियाँ नॉन वेजिटेरियन फूड खाने वालों से कम होती है, तो उस पर जाना ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी।
तैलीय और वसा पदार्थों का अभाव रखना चाहिए अपने खाने पीने में, और साथ ही साथ ये भी देखना चाहिए कि प्रोसेस्ड फूड जो है, जो आजकल ज़माने में हम लोगों को तेज़ी से देर रात काम करने वाले लोगों को खाना नहीं मिल पाता तो वो प्रोसेस्ड फूड लेके खा लेते हैं।
जी। जी जी।
ये सारे केमिकल्स भी आपके लिए नुकसानदायक हो रहे हैं। और अपने खाने पीने में जो फाइबर से रिलेटेड चीज़ें हैं, फ्रूट्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, और जो अगर आप रेट आटे का उपयोग करें तो गेहूं, जौ, चने से मिला हुआ हाई फाइबर युक्त आटा है, इन सारी चीज़ों का सेवन करिए और अपने जो जीवन शैली को नियंत्रित रखिए।
जी। जी जी।
तो जैसा मैंने बताया भी, एक, एक श्रोता ने पूछा था कि जो है लंबे समय तक रखा हुआ खाना वगैरह भी अवॉइड करना चाहिए, जी जी जी।
जी जी। बासी खाने से बचना चाहिए। बहुत अच्छी बात डॉक्टर अजय कुमार पांडे जी आपने कही है। चलने से पहले आपकी पसंद का एक गाना हम श्रोताओं तक ज़रूर पहुंचाना चाहेंगे, कौन सा गीत है?
आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। गीत तो मुझे कम याद रहते हैं। मैं गाना के लिए आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ, होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो।
क्या बात है। प्रेम गीत फिल्म की यह गज़ल है, जगजीत सिंह ने इसको गाया है, तो हम आप तक पहुंचाते हैं।
होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरे, मेरी प्रीत अमर कर दो। होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन, ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन, नई रीत चला कर तुम ये रीत अमर कर दो। नई रीत चला कर तुम ये रीत अमर कर दो। होठों से छू लो तुम, मेरा गीत अमर कर दो।
और श्रोताओं, अब हम हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अजय कुमार पांडे को आपकी ओर से ढेर सारा धन्यवाद दे रहे हैं। अगले सप्ताह एक नए विषय के साथ और नए विशेषज्ञ के साथ आरोग्यम कार्यक्रम में हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार।
धन्यवाद पांडुरंग जी।